हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे ttl logic family में जो ttl circuit output connections होते हैं उसके बारे में, कि जब भी हम ttl logic family में सर्किट डिज़ाइन करते हैं तो जो उसके आउटपुट कनेक्शन होते हैं वो किस तरह से होते हैं और कितने तरह के आउटपुट कनेक्शन ड्रॉ किए जाते हैं। तो first we write TTL circuit, TTL circuit output connections. ठीक है, अब इसमें देखिए क्या होता है कि a number of output connections are provided using TTL logic gates. Each of the five TTL version, जो पांच TTL वर्जन होते हैं ttl logic family के, वो हम लोग पिछले वीडियोस में पढ़ चुके हैं। तो each of the five TTL version comes in one of three output circuit configurations commonly referred as. तो ttl circuit जो भी आपके पांच वर्जन होते हैं ttl logic family के, उनमें जो आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन होता है, आउटपुट सर्किट कॉन्फ़िगरेशन होता है, वो जनरली तीन तरह से हो, हो सकता है। ठीक है, पहला हो गया आपका टॉटेम पोल आउटपुट, जिसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे, टॉटेम पोल आउटपुट। सेकंड होता है open collector output, open collector output. और थर्ड जो टाइप होता है आउटपुट सर्किट का, वो होता है tri state output, tri state output. तो हम बारी बारी से इन तीनों कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात करेंगे। आज हम लोग बात करते हैं सबसे पहले टॉटेम पोल आउटपुट का। तो देखिए, जब हम टॉटेम पोल आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हैं, टॉटेम पोल आउटपुट, इसमें क्या होता है कि सबसे पहले तो आप एक TTL NAND Gate का टॉटेम पोल आउटपुट <clears throat> के साथ हम एक सर्किट डायग्राम ड्रॉ करते हैं। ठीक है, उससे क्या होगा कि आपको ये समझने में आसानी रहेगी कि टॉटेम पोल आउटपुट क्या होता है। ठीक है, तो पहले हम एक TTL NAND Gate का टॉटेम पोल आउटपुट बनाते हैं। क्लियर। अब मान लीजिए हमने कहा कि से सर्किट डायग्राम जब हम ड्रॉ करेंगे तो इसमें क्या होगा, सपोज कीजिए ये हो गया हमारा एक ट्रांजिस्टर हो गया Q1, इसमें मान लीजिए थ्री इनपुट नैंड गेट है, तो हमने एक दो तीन, ठीक है, तो ये तो हो गए हमारे ए बी सी, ये क्या हो गए, ये तीन इनपुट्स हो गए। ठीक है, और ये ट्रांजिस्टर के तीन एमीटर हो गए। ठीक, फिर यहाँ से हमने ये निकाला कलेक्टर। ठीक है, अब उसके पहले हमने क्या किया कि यहाँ पे एक बेस में बेस रेजिस्टेंस के थ्रू इस तरह, ठीक है। इसको कनेक्ट कर दिया सप्लाई से, ये हो गया प्लस वीसीसी। जनरली ये जो है आपका प्लस का फाइव वोल्ट रहता है, ठीक। अब क्या होगा कि इसके कलेक्टर में हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हम दूसरा ट्रांजिस्टर कनेक्ट कर देते हैं। तो सपोज कीजिए इसके कनेक्टर में हमने यहाँ पे ये दूसरा ट्रांजिस्टर कनेक्ट किया और ये कर दिया अर्थिंग, ठीक। और इस ट्रांजिस्टर, ये तो एमीटर हो गया, इस ट्रांजिस्टर का जो कलेक्टर है वो फिर हमने एक रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पावर सप्लाई से जोड़ दिया, ठीक है। अब यहाँ से देखिए इस टर्मिनल से और इस टर्मिनल से हमने क्या किया, यहाँ पे हम दो ट्रांजिस्टर हमने कनेक्ट किया, एक हो गया ये, ठीक है, फिर और दूसरा हो गया ये, और इसको एक डायोड के थ्रू हमने कनेक्ट कर दिया इससे, इस तरह, ठीक। और यहाँ पे हम ले लेते हैं, ये है हमारा आउटपुट, तो यानी y इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ पे, ए बी सी का बार, ये आ जाएगा हमारा आउटपुट। और यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देंगे पावर सप्लाई से, ये लिया हमने इस तरह, ठीक। अब मान लीजिए हम इसको से हमने कहा ये बेस रेजिस्टेंस आर बी, इसको हमने वैल्यू दे दी फोर किलो ओम, ठीक। उसके बाद ये जो करंट फ्लो करेगी यहाँ पे ऐसे, this is I B one, ये ट्रांजिस्टर क्या है, ये ट्रांजिस्टर है क्यू वन। फिर ये इसमें बेस करंट आ गई आई बी टू, ये ट्रांजिस्टर हो गया क्यू टू। फिर ये जो रेजिस्टेंस है that is R one, R one मतलब हो गया वन पॉइंट सिक्स किलो ओम, ठीक। फिर ये हो गया आर थ्री, आर थ्री हो गया वन थर्टी ओम, ठीक। फिर ये हो गया आपका क्यू थ्री, ये हो गया क्यू फोर, और इसको हमने यहाँ पे क्या कर दिया, अर्थिंग कर दी, ठीक। तो आई होप कि ये सर्किट जो है <clears throat> कंप्लीट हो गया होगा। तो ये जो है आपका ये three input T T L NAND gate है विद टोटेम पोल आउटपुट। तो इसमें देखिए टोटेम पोल आउटपुट कनेक्शन, ये जो आउटपुट कनेक्शन आपको दिख रहा है That is called totem pole output. ये आपको समझाने के लिए हम दिखा दे रहे हैं यहाँ पे, ये जो आउटपुट कनेक्शन है this is totem pole output. इसमें क्या है कि the totem pole output is the standard output of a TTL gate and is specifically designed to reduce the propagation delay in the circuit and to provide sufficient output power for a high fan out. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो आपका टोटेम पोल आउटपुट है, तो इसमें क्या होता है कि जो प्रोपोगेशन डिले टाइम है वो रिड्यूस हो जाता है और जो आउटपुट पावर है हाई फैन आउट के लिए सफिशिएंट आउटपुट पावर ये प्रोवाइड करता है। अब इसमें क्या होता है कि देखिए सर्किट में आप देखिए कि the output in the circuit is obtained as a high voltage level when Q three is on. तो यहाँ पे आपको क्या होगा कि आउटपुट तब मिलेगा जब क्यू थ्री ऑन होगा, और ए लो यानी आउटपुट आपको तब हाई मिलेगा जब क्यू थ्री ऑन होगा, और ए लो वोल्टेज तब मिलेगा व्हेन क्यू फोर ऑन होगा। मतलब जब क्यू थ्री ऑन होगा तो यहाँ आपको आउटपुट हाई मिलेगा, जब क्यू फोर ऑन होगा तो आउटपुट आपको लो मिलेगा। तो the circuit is design in such a way that both Q three and Q four can never be on at the same time. तो देखिए सर्किट इस तरह डिजाइन किया है, ये आप देख रहे हैं डायोड लगा हुआ है, तो क्यू थ्री और क्यू फोर ये दोनों एक साथ कभी ऑन नहीं होंगे, या तो क्यू थ्री ऑन होगा या तो क्यू फोर ऑन होगा। ठीक है, अब इसमें क्या होता है कि व्हेन आइदर क्यू फोर और Q three conducts the output impedance is low. तो मतलब चाहे क्यू थ्री कंडक्ट करे चाहे क्यू फोर कंडक्ट करे, आउटपुट इम्पिडेंस लो होता है। ठीक है, and hence the totem pole output of a standard TTL circuit can not be connected to any other output without causing a serious loading problem. ठीक है, this loading problem can be eliminated by modified TTL circuit called a tri state TTL. तो देखिए ये जो टोटेम पोल आउटपुट है आपका, इसको जब भी आप फर्दर किसी सर्किट से कनेक्ट करेंगे तो इसमें क्या होगा कि इसमें जो है आपकी सीरियस लोडिंग प्रॉब्लम आएगी। ठीक है, इसमें सीरियस लोडिंग प्रॉब्लम आएगी, सीरियस लोडिंग प्रॉब्लम। तो इस सीरियस लोडिंग प्रॉब्लम को दूर करने के लिए TTL में फर्दर मॉडिफिकेशन किया जाता है, वो हम आगे आपको बताएंगे जब ट्राई स्टेट TTL सर्किट, तो फर्दर मॉडिफिकेशन करके इस TTL सर्किट को ट्राई स्टेट TTL में कन्वर्ट किया जाता है। तो वो जब हम लोग ट्राई स्टेट लॉजिक पढ़ेंगे तब आपको क्लियर करेंगे। ठीक, अब इसमें क्या होता है, the totem pole output configuration has the advantage of low output impedance in both logical states. When Q three is conducting the output impedance is around 70 ohm. तो अब इस चीज़ को आप चाहे तो नोट कर सकते हैं कि टोटेम पोल आउटपुट में क्या होता है कि in case of totem pole output, totem pole आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन में कॉन्फ़िगरेशन में क्या होता है कि आउटपुट जो है लो आउटपुट इम्पिडेंस हमको मिलता है। Always we get low output impedance, हमेशा हमें लो आउटपुट इम्पिडेंस मिलता है। मतलब मान लीजिए जब Q3 कंडक्ट कर रहा है, व्हेन Q3 is conducting, आप सर्किट में देखिए जब Q3 कंडक्ट कर रहा है तो क्या होगा, the output impedance is around 70 ohm. तो जब ये कंडक्ट कर रहा है तो जो आउटपुट इम्पिडेंस होगा वो तकरीबन कितना होता है, अराउंड 70 ओम्स। ठीक। When Q4 is saturated the output impedance is only 12 ohm. और जब Q4 सैचुरेटेड होता है, Q4 is saturated, तो आउटपुट आपका आता है तकरीबन केवल 12 ओम। ठीक है। Because of such low output impedance, any stray output capacitance is rapidly charged and discharged, thereby changing the output voltage quickly from one state to the other. This lower output impedance is also responsible for the capability of the gate to drive high capacitive loads for low noise susceptibility and high speed performance characteristic of series 54/74 series के जो गेट होते हैं उनमें ये सारी प्रॉपर्टी होती है। ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि totem pole outputs can not be connected together to form an and function as in open collector output. तो टोटेम पोल आउटपुट्स को आपस में आप कनेक्ट नहीं कर सकते हैं एंड गेट बनाने के लिए, जैसा कि आप ओपन कलेक्टर आउटपुट में करते हैं। तो अब ये जो टोटेम पोल आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन है ये तो आज आपको बता दिया है। अब इसके जो दो और TTL logic family के जो दो और आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन है, एक है आपका ओपन कलेक्टर आउटपुट और एक है आपका ट्राई स्टेट आउटपुट। इसको हम लोग जो है आगे आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आपको ये वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए चैनल को, और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.